कुछ प्रसिद्ध रचनाएं जो कि बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछी जाती हैं, उसे हम इस वीडियो में आपसे साझा कर रहे हैं। पहला प्रश्न है कि क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है, तो आप इसका उत्तर लिखेंगे कि क्या भूलूं क्या याद करूं, इसकी विधा है आत्मकथा, जो कि हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा रचित है। अगला प्रश्न है कि जंजीरें और दीवारें किस विधा पर आधारित रचना है, तो आप इसका उत्तर लिखेंगे कि जंजीरें और दीवारें संस्मरण विधा पर आधारित रचना है। दक्षिण भारत की एक झलक किस विधा की रचना है, तो दक्षिण भारत की एक झलक विधा है यात्राविद। कलम का सिपाही के लेखक का नाम लिखिए, तो कलम के सिपाही के लेखक का नाम अमृत राय है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप कंपटीशन एग्जाम में भी इस प्रश्न को हमेशा देखते हैं और साथ ही बोर्ड एग्जाम में तो पूछा ही जाता है। अगला प्रश्न है कि हिंदी के किसी एक नाटककार का नाम लिखिए, तो हिंदी के कोई एक नाटककार जयशंकर प्रसाद। कंकाल किस विधा की रचना है, तो आप इसका उत्तर लिखेंगे उपन्यास। कंकाल किस विधा की रचना है, उपन्यास विधा की, और इसके रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के रचनाकार का नाम लिखिए, तो आप चिंतामणि का लिख देंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी एक रचना के लेखक का नाम लिखिए। अब देखिए दिया गया इंद्रजाल, अर्धनारीश्वर, मेरी यूरोप यात्रा, हिमालय की पुकार। तो इंद्रजाल के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद और अर्धनारीश्वर के लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर। मेरी यूरोप यात्रा के लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं और हिमालय की पुकार के लेखक जयप्रकाश भारती हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के लेखक का नाम लिखिए। कृतियां दी गई हैं इंद्रजाल, दीपदान, सेवा सदन, मिट्टी की ओर। तो इंद्रजाल के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद, सेवा सदन के लेखक मुंशी प्रेमचंद्र हैं, दीपदान एकांकी है जिसके लेखक डॉक्टर रामकुमार वर्मा है और डॉक्टर रामकुमार वर्मा को एकांकी सम्राट भी कहा जाता है। सेवा सदन हमने बताया मुंशी प्रेमचंद की रचना है। मिट्टी की ओर कृति के रचनाकार हैं रामधारी सिंह दिनकर जी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी एक रचना के लेखक का नाम लिखिए। अथाह सागर, ठूठा आम, अर्धनारीश्वर, मकर मकरंद बिंदु। तो अथाह सागर के रचनाकार हैं जयप्रकाश भारती, अर्धनारीश्वर के रचनाकार हैं रामधारी सिंह दिनकर, ठूठा आम के रचनाकार भगवत शरण उपाध्याय हैं, मकरंद बिंदु के रचनाकार पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी हैं। अगला प्रश्न है कि रेशमी टाई किस विधा पर आधारित रचना है, तो रेशमी टाई जो है वो एकांकी विधा पर आधारित रचना है। आज के लिए इतना ही, फिर से जुड़ेंगे हम ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग प्रश्नों को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, महादेव।